Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं सिनोनिम्स। ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स हैं, पर्यायवाची हैं, जिन्हें बार बार हर एग्जाम में पूछा गया है। आप भी इन्हें कहीं पे नोट डाउन कर लें, इन्हें लिख लिख के, बोल बोल के अच्छे से याद कर लें। आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट है लगभग। लगभग को हम english में अबाउट भी कहते हैं और अप्रॉक्सीमेटली भी कहते हैं। अप्रॉक्सीमेटली कितना समय लगेगा, अप्रॉक्सीमेटली कितना खर्चा आएगा, अबाउट आप कितने बजे आओगे, यानी लगभग। नेक्स्ट है उपलब्धि। उपलब्धि को हम english में कहते हैं अचीव और इसका एक सिनोनिम है अकम्प्लिश। आपने क्या-क्या अकम्प्लिश किया है इतने सालों में, आपका क्या अचीवमेंट है, आपकी क्या उपलब्धियां हैं, अचीव और अकम्प्लिश। नेक्स्ट है गलती स्वीकार करना। गलती स्वीकार करने को हम बोलते हैं एडमिट, एडमिट करना और कन्फेस करना। मैं अपनी गलती कन्फेस करता हूँ, मैं अपनी मिस्टेक एडमिट करता हूँ, यानी गलती स्वीकार करता हूँ। नेक्स्ट है तंग करना, परेशान करना। इसे हम english में कहते हैं एनॉय। तुम मुझे एनॉय कर रहे हो, या फिर बॉदर। बॉदर करना, एनॉय करना, यानी किसी को तंग करना, परेशान करना। नेक्स्ट है इसके अलावा। इसके अलावा को हम english में एक तो कहते हैं एनीवे, यानी कोई बात चल रही है, चलते चलते आपने कहा एनीवे, मतलब इस बात के अलावा एक और बात करते हैं। और एक और वर्ड है बिसाइड्स। बिसाइड्स का मतलब भी होता है इसके अलावा। जैसे besides Manish everyone came to the party, Manish के अलावा सब लोग पार्टी में आए थे। नेक्स्ट है प्रतीत होना, दिखना, लगना। इसके लिए वर्ड आता है अपीयर। तुम बहुत दुखी दुखी अपीयर हो रहे हो, तुम बहुत थके हुए अपीयर हो रहे हो। या सीम, you seem tired, तुम थके हुए दिख रहे हो। तो प्रतीत होना, दिखना या लगना, इसके लिए वर्ड है अपीयर और उसका सिनोनिम है सीम। नेक्स्ट है जज्बा। जज्बे को हम english में बोलते हैं पैशन, पैशन। और एक और वर्ड है एंथुजियाज्म। एंथुजियाज्म या पैशन यानी जज्बा। और जिस व्यक्ति में जज्बा हो उसे हम कहेंगे एंथुजियास्टिक या पैशनेट। ये दोनों ही वर्ड्स बहुत ही काम के हैं, कई बार पूछे गए हैं। नेक्स्ट है खुशबूदार। खुशबूदार को हम english में एक तो बोलते हैं एरोमेटिक जैसे एरोमेटिक ऑयल, खुशबूदार तेल। और दूसरा वर्ड है फ्रेग्रेंट। फ्रेग्रेंट यानी कि खुशबूदार। ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम हैं। नेक्स्ट वर्ड है मत। मत जो हम इलेक्शंस में अपना मतदान करते हैं, उसे एक तो बोलते हैं बैलेट और एक और वर्ड है पोल। बैलेट और पोल, इनकी स्पेलिंग्स ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट है किसी को हराना। इसके लिए एक वर्ड आता है डिफीट और एक वर्ड है बीट। बीट का मतलब किसी को मारना पीटना भी होता है, पर यह किसी को हराने के लिए भी यूज में आता है। नेक्स्ट है अजीब और बेकार सा। इसे english में एक तो बोलते हैं बिजार, ये तो अक्सर कंपटीशन एग्जाम्स में आता है। और एक और शब्द है वियर्ड। वियर्ड और बिजार यानी अजीब और बेकार सा। नेक्स्ट है व्यस्त होना, बिजी होना या एंगेज होना। एंगेज होने का अर्थ सगाई करना भी होता है। वैसे सगाई के बाद तो बिजी हो ही जाते हैं। <laughs> नेक्स्ट है अजीब, बेतुकी, फिल्मी बात। इसके लिए एक वर्ड आता है चीज़ी, कि तुमने बहुत चीज़ी डायलॉग बोला है, बहुत ही चीज़ी बात कर रहे हो। या फिर टैकी, इसका मतलब भी अजीब, बेतुका। नेक्स्ट है चुनने में नखरे करने वाला, जो बहुत नखरे करता है किसी चीज़ को चुनने में, उसके लिए एक वर्ड आता है चूजी और एक है पिकी। जो चूज करने में या पिक करने में बहुत नखरे दिखाता है उसे हम कहते हैं चूजी या पिकी। नेक्स्ट है भाव विवरण। भाव विवरण को हम एक तो बोलते हैं कोटेशन और एक और वर्ड आता है साइटेशन। जैसे आपको कोई चीज़ खरीदनी है तो आप मार्केट से जो भी उसके डीलर हैं, उसको बेचने वाले हैं, उनसे आप उसका कोटेशन लेते हो कि आप हमें ये कितने में दोगे, तो वो आपको भाव विवरण देते हैं। नेक्स्ट है सीमित करना या सीमित होना। इसके लिए वर्ड आता है कन्फाइन और एक और वर्ड है रेस्ट्रिक्ट। अब वो बेड तक कन्फाइंड हो गया है, मतलब बिस्तर तक सीमित हो गया है, अब उसकी एज बहुत ज़्यादा है, वो बीमार बहुत ज़्यादा है। इसी तरीके से रेस्ट्रिक्ट किया गया किसी को, मतलब उसको सीमित किया गया कि आप इस एरिया से बाहर नहीं जाओगे।
अगला है फसाद या विवाद, कोई झगड़ा फसाद, किसी बात पे विवाद। एक वर्ड आता है क्लैश और एक और शब्द है कॉन्फ्लिक्ट। दोनों भाइयों में आपस में क्लैश हो गया किसी बात पे, उनमें कॉन्फ्लिक्ट हो गया, यानी झगड़ा फसाद विवाद हो गया। अगला इंपॉर्टेंट वर्ड है ख्याल रखने वाला, जो हमारी बहुत ख्याल रखता है, हमारे लिए विचार करता है, सोचता है, उसे हम बोलते हैं कंसीडरेट, कि you are so considerate. और एक और शब्द आता है थॉटफुल। थॉटफुल का मतलब भी होता है जो ख्याल रखता है, सोचता है। जैसे हमारे पेरेंट्स हमारा बहुत ध्यान रखते हैं, वो बहुत कंसीडरेट होते हैं, हमारे लिए थॉटफुल होते हैं। नेक्स्ट, जो चौकोर स्ट्रक्चर होता है या शेप होती है, उसके लिए एक तो वर्ड आता है क्यूब, जैसे आइस क्यूब या पनीर के क्यूब्स हम काटते हैं सब्जी बनाने से पहले। और एक और शब्द है डाइस, जैसे लूडो में या स्नेक एंड लैडर में डाइस फेंकते हैं हम, पासा, तो डाइस या क्यूब यानी चौकोर। फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसे synonyms थे जो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। आप इन्हें अच्छे से याद कर लें, इनकी स्पेलिंग्स भी अच्छे से देखें, इन्हें कहीं नोट डाउन करें। आने वाले एग्जाम्स में भी इनके आने की पॉसिबिलिटी बहुत अधिक है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। यदि आपको मेरी ये छोटी सी कोशिश अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को हिट कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिल पाएँ। और लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thank you so much.